व्यापारिक संचार की प्रथाओं पर चर्चा करेंगे। व्यापारिक संचार संचार का ही भाग होता है, जिसमें व्यावसायिक क्रियाओं से संबंधित बातों पर चर्चा की जाती है और वो बातें व्यवसाय को गतिशील बनाती है। जब भी हम व्यापारिक संचार करते हैं तो हमें कुछ बातों को ध्यान में रखना चाहिए, जिन्हें हम बोलते हैं प्रथाएँ या फिर कार्य प्रणाली या BEST PRACTICES OF COMMUNICATION. संदेश हमेशा सार्थक, स्पष्ट और संक्षिप्त होना चाहिए। श्रोता उसके केंद्र बिंदु होने चाहिए, यानी हमें पता होना चाहिए श्रोता कौन है, किस पद पर कार्य कर रहा है, क्या उसकी आयु है, वर्ग, लिंग, पद, शिक्षण का स्तर, बौद्धिक स्तर, सामाजिक एवं आर्थिक पृष्ठभूमि। इन सभी बातों का हमें पता होना चाहिए क्योंकि ये सभी बातें प्रेषक के संदेश के उद्देश्य को प्रभावित करती हैं। संदेश प्रेषित करने के लिए एक साथ कई माध्यमों का प्रयोग करना चाहिए क्योंकि हर श्रोता के समझने की शक्ति अलग-अलग होती है। किसी को वीडियो से समझ में आता है तो किसी को बातों से समझ में आता है तो किसी को आमने-सामने बैठकर चर्चा करने पर समझ में आता है। तो हमें एक ही समय पर अलग-अलग माध्यमों का प्रयोग करते हुए अपने संदेश को प्रेषित करना चाहिए। महत्वपूर्ण बातों को दोहराते रहना चाहिए। ध्यान से श्रोताओं की बात को सुनना चाहिए। समय पर प्रतिक्रिया देनी चाहिए। प्रशासनिक एवं तकनीकी शब्दावली या कठिन शब्दों के प्रयोग से बचना चाहिए। कोई ज़रूरी नहीं है हर व्यक्ति प्रशासनिक या तकनीकी शब्दावली को समझे, तो हमें ऐसे जार्गन्स को अवॉइड करना चाहिए। चित्रों, सारणी या अन्य किसी ऐसी वस्तु का प्रयोग करना चाहिए जिसकी वजह से श्रोताओं को आपका संदेश आसानी से और जल्दी से समझ आ जाए। गर्भित प्रश्नों का उत्तर देना चाहिए। गर्भित प्रश्न वो प्रश्न होते हैं जो श्रोता हमसे पूछता नहीं है, लेकिन फिर भी हमें उनका जवाब देना होता है। आप मेरी श्रोता विश्लेषण की वीडियो को सुनकर ये जान सकते हैं कि गर्भित प्रश्न क्या होते हैं। मुहावरे एवं टिप्पणियों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। एक अर्थ से अधिक अर्थ वाले शब्दों का प्रयोग नहीं करें। निंदात्मक और गूढ़ शब्दों का प्रयोग नहीं करें। श्रोता का व्यवहार परिवर्तन करने की कोशिश करनी चाहिए, उसकी पसंद की बातें उससे करें और फिर बातों ही बातों में अपनी बात को भी रख दें। जब भी आप श्रोता को कोई सूचना प्रदान कर रहे हैं तो उसकी सार्थकता और सत्यता को सुनिश्चित कर लें। बोलने से पहले ही श्रोता से जान ले कि श्रोता आखिर सुनना क्या चाहते हैं।
संदेश समझने के लिए योग्य होना चाहिए और व्यवहारिक होना चाहिए। व्यवहारिक का मतलब है श्रोता के पास समय की कमी होती है, तो आपको अपना संदेश इस तरीके से तैयार करना है कि श्रोता उसको कम समय में ही समझ पाए और वो प्रभावशील हो। संपूर्ण आवश्यक सूचना आप श्रोता को दें, मजबूत शब्दों का प्रयोग करें, अनचाहे शब्दों से बचें, सक्रिय आवाज़ यानी एक्टिव वॉइस का उपयोग करें, बड़े पैराग्राफ की जगह छोटे-छोटे पैराग्राफ में लिखें अगर आप लिखकर श्रोता तक संदेश पहुंचा रहे हैं। अपनी मानसिकता को खुला रखें, संस्था की नीतियों और नियमों में लचीलापन होना ज़रूरी है। सात सी का प्रयोग करें यदि हम अपने संचार को प्रभावी बनाना चाहते हैं। आपका संदेश आपके उत्पाद की बड़ाई करने की जगह उसके गुणों को दर्शाता हुआ होना चाहिए। यदि हम ऐसा करते हैं तो हम अपने श्रोता तक अपनी बात को आसानी से पहुंचा सकते हैं। यही सारी बातें हमें ध्यान रखनी है, इन्हीं को ही हम best practices of business communication कहते हैं। आप सभी को समझ आया होगा कि BUSINESS COMMUNICATION की BEST PRACTICES क्या होती हैं। मैंने इसमें गर्भित प्रश्न और सात सी का शब्दों का प्रयोग किया है, तो उसके लिए गर्भित प्रश्न के लिए आप मेरी श्रोता विश्लेषण वाली वीडियो देख सकते हैं और सात सी के लिए भी मैंने अपनी एक वीडियो बना रखी है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, तो आप सभी उनको भी देख लें ताकि आपको समझने में कोई भी परेशानी ना हो। धन्यवाद। Thank you for today.